आज हम सीखेंगे तीन बजे वाला स्ट्रेटेजी, तीन बजे थ्री पी एम वाला स्ट्रेटेजी। ये, ये स्ट्रेटेजी आप Bank Nifty, निफ्टी या फिन निफ्टी तीनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, अगर आप फिन निफ्टी में काम कर रहे हैं तो मंगलवार को तीन बजे आप आउट ऑफ द मनी में काम ना करें। और अगर आप Bank Nifty और निफ्टी में काम कर रहे हैं तो गुरुवार को एक्सपायरी होता है, उस दिन आप तीन बजे आउट ऑफ द मनी पे काम ना करें। आइए शुरू करते हैं। करना आपको क्या है कि तीन जब बजते हैं, दोपहर के तीन, किसी भी दिन, ये स्ट्रेटेजी हर दिन काम करता है, लगभग लगभग हर दिन काम करता है। एक आध दिन बीच में अगर काम नहीं किया तो कोई बात नहीं। अब हमें कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना है, जिन सब बातों के बारे में आपको जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। तीन बजे तीन बजे वाला स्ट्रेटेजी में आपको किन किन चीज़ों का ध्यान देना पड़ेगा। सबसे पहले तीन बजे वाले स्ट्रेटेजी पे आप ध्यान में रखिए कि पहला वाला जो कैंडल बनता है उसके हाई को लो नोट करना है, उसके लो को आपको नोट कर लेना है। ये आपका सबसे पहला वाला काम है। उसके हाई को लो नोट करना है, उसके लो को नोट करना है। बात करते हैं इसके एसएल के बारे में। इसका एसएल जो होगा वो लगभग आप 40 से 50 पॉइंट का रखिए, 40 से 50 पॉइंट का रखिए, कम से कम इतना होना चाहिए। अब हम बात करते हैं हमारे पॉइंट नंबर टू का। पॉइंट नंबर टू ये होगा कि पहला वाला कैंडल को अगर दूसरे वाले कैंडल ने अगर ब्रेकआउट दिया तो जहां से वो ब्रेकआउट देगा आपको वहां से खरीदारी कर लेना है, बाय ऑप्शन ले लेना है, ठीक है। तो यहां से होगा ये कि जैसे ही पहले कैंडल को क्रॉस करके दूसरा कैंडल जाएगा तो आप देखेंगे सीधा वो फटाफट फटाफट ऊपर की ओर जाएगा। कितने कैंडल तक आप वेट कर सकते हैं? आप लगभग चार कैंडल तक वेट कर सकते हैं। ये हमारा तीसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट क्या है? पहला कैंडल बन गया, आपने उसके हाई को लो को नोट कर लिया है, मार्क कर लिया है। अगला कैंडल अगर ब्रेकआउट देता है या ब्रेकडाउन देता है, दोनों में से कोई भी, इसमें कोई भी चलेगा, ब्रेकआउट देता है, ब्रेकडाउन देता है। पहला वाला कैंडल अगर नहीं देता है कोई बात नहीं, आप इंतजार करिए। दूसरे वाले कैंडल के लिए आप इंतजार करिए, तीसरे वाले कैंडल के लिए भी आप इंतजार कर सकते हैं। मतलब कुल मिला के चार कैंडल हो गए, तीन बजे से लेके ये चौथा कैंडल हो गया, आप पांचवें कैंडल तक आप वेट कर सकते हैं। लेकिन पांचवें कैंडल के बाद आप वेट ना करें, उसके बाद भी अगर नहीं होता तो आप इस स्ट्रेटेजी को समझिए कि उस दिन काम नहीं करने वाला है। तो मैक्सिमम आप पांच कैंडल तक वेट कर सकते, मतलब तीन बजे से लेके तीन पच्चीस तक, क्योंकि उसके बाद वैसे भी समय खत्म हो जाएगा। तो इसलिए आप सिर्फ तीन पांच कैंडल तक आप वेट करिए। अब देखिए आपको करना क्या है, मैंने आपको समझा दिया है। पहले जो तीन बजे वाला कैंडल बनेगा उसके हाई को लो को नोट कर लेना है। अगला कैंडल अगर आपको ब्रेकआउट दे देता है तो आपको यहीं पे इसको खरीदारी कर लेना है, बाय कर लेना है। अगर पहला कैंडल नीचे की ओर जाता है तो आपको यहाँ पर इस जगह पे आपको उसको पुट का ऑप्शन के साथ आपको उसको बाय कर लेना है।
कुछ बैक टेस्ट करके देखते हैं। देखिए ये रहा हमारे शुक्रवार का, आज का दिन है 26 तारीख रविवार है, ये शुक्रवार का मैं बात बता रहा हूँ 24 मार्च का। तो 24 मार्च को ये रहा रेड वाला कैंडल आप देख पा रहे हैं, ये रहा आपका 3 बजे का कैंडल। तो 3 बजे कैंडल को हमने मार्क कर लिया, इसका हाई ये रहा और इसका ये रहा इसका लो। दूसरा वाला कैंडल ग्रीन बना, छोटा सा बना, यहाँ पे हम कोई हरकत नहीं कर रहे। दूसरा वाला बना, कोई हरकत नहीं कर रहे, लेकिन जैसे ही तीसरा वाला कैंडल यहाँ से बना, मतलब शुरुआत से लेकर चौथा कैंडल जो बना, इसने पहले वाले कैंडल को ब्रेकआउट दे दिया, सॉरी ब्रेकडाउन दे दिया है। जैसे ही ब्रेकडाउन दे दिया है हमें ये कंफर्म हो गया कि मार्केट यहाँ से नीचे जाने वाला है और यहाँ से हमने पुट ऑप्शन ले लिया। लेकिन ये पुट ऑप्शन बहुत छोटे समय के लिए था, क्योंकि उसके बाद देखिए एक आखिर में पच्चीस तीन पच्चीस को एक ग्रीन कैंडल भी बनाए। तो इसमें आपका टारगेट कितना होना चाहिए वो भी आप सुन लीजिए। आपका टारगेट इसमें 100 से लेके 200 तक होना चाहिए। इस बीच में 100 से लेके 200 का मतलब तीन टारगेट हो गया, पहले 100, उसके बाद 150, उसके बाद 200। पहला अगर 100 टारगेट आपको मिल गया, उसके बाद देख रही कि मार्केट वहां से थोड़ा आगे जाके 120 पॉइंट आगे जाके पीछे आने लगा है, तुरंत आप वहां से एग्जिट कर जाइए। बहुत अच्छा होता है कि प्रॉफिट लेके तुरंत निकल जाना, ना कि वेट करते हुए अपने प्रॉफिट को घटा देना। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। और दूसरे दिन देख लेते हैं, ये तो हमने शुक्रवार का देखा, क्या गुरुवार को ऐसा कुछ घटित हुआ था? ये देखिए गुरुवार को, गुरुवार को ये घटित हुआ था, 3 बजे वाला ये कैंडल है, ध्यान से देखिए 3 बजे वाला एक यहाँ पे आपको शूटिंग स्टार दिख रहा है। तो 3 बजे के बाद जो वाला कैंडल बना है उसके नीचे ही बना है, पहले कैंडल 3 बजे के वाले के नीचे ही बना है, तो इसमें सोचने की वाली बात थी नहीं, वहां से आप सीधा आराम से ले सकते थे। और देखिए कहाँ तक नीचे आया, यहाँ तक नीचे आया। पॉइंट के बारे में बात करें तो लगभग ये 150 पॉइंट के आसपास इसने आपको प्रॉफिट दिया है। यही नहीं, और देखिए आप और पीछे आएंगे तो यहाँ पे ये देखिए, ये 3 बजे वाला और कैंडल बना है ग्रीन कलर का, तो उसके बाद वाला और एक ग्रीन बना है और उसके बाद और एक ग्रीन बना है। तो यहाँ पे आपको 50 पॉइंट का मिला है, तो संतुष्टि लेके आप आराम से घर जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, आपको फायदा ही होगा। इस तरीके से आप जितना पीछे जाएंगे, हाँ ये एक दिन रहा है, पहला कैंडल बना, दूसरा कैंडल बना है, तीसरा कैंडल में थोड़ा सा यहाँ से आप ले सकते हैं, तो यहाँ पे आपको बहुत कम में संतुष्टि करना पड़ेगा, बहुत कम पॉइंट्स में, कोई बात नहीं, लेकिन आपका फायदा थोड़ा बहुत तो होगा ही होगा। लेकिन यहाँ से हम अगर और टेस्ट बैक टेस्ट करेंगे, या आप खुद से भी आपको बैक टेस्ट करना है, और किसी भी स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट करने से पहले पेपर ट्रेड जरूर कर ले, पहले पैसे लेके कूद मत जाइए, पहले थोड़ा सा पेपर ट्रेड कर लीजिए। आइए, तो ये रहा हमारा आ, समय देख लेता हूँ, ये वाला कैंडल, ये वाला ग्रीन कलर का कैंडल है, ये 15 मिनट वाला कैंडल है। तो यहाँ से आप आसानी से ये ट्रेड ले सकते हैं। अगला वाला कैंडल देखिए, आपको बहुत शानदार तरीके से लगभग ये भी आपको सौ से ऊपर पॉइंट ही दे रहा है, ये भी आपका फायदा। आप जितना पीछे जाएंगे, मैं आपको एक बात बताता हूँ, लगभग ये पिछले एक डेढ़ महीने से ऑलमोस्ट हर दूसरे दिन या बोल सकते हैं हर रोज प-, तीन बजे वाला कैंडल बन ही रहा है, आपको वहाँ से फायदा दे ही रहा है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये स्ट्रैटेजी समझ में आया। अगर स्ट्रैटेजी समझ में आए तो पहले प्रैक्टिस करिए, फिर रियल मनी से आप ट्रेड करिए। प्रैक्टिस के बिना आपको किसी भी स्ट्रैटेजी पे भरोसा आएगा नहीं। आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।